दोस्तों, क्या सच में साली आधी घरवाली होती है? इस वीडियो के बाद शायद आप भी पूरी तरह समझ जाएंगे। जब भी रमेश की पत्नी गीता रमेश के साथ मायके जाने की बातें करती थी तो रमेश भी रोमांचित हो जाता। रोमांचित होने का कारण था जवानी के दहलीज पे पैर रखती हुई उसकी खूबसूरत साली निशा। साली के साथ होने वाले रोमांटिक बातें और उसकी मुस्कान उसे बेहद पसंद था। रमेश और गीता ससुराल पहुंच गए। गीता जहां रिश्तेदारों से बातचीत के लिए कहीं निकल पड़ी, वहीं रमेश अकेलेपन का फायदा लेते हुए साली के पास पहुंच गया और उसके साथ बतियाने लगा। वह साली की मंद मुस्कान और खूबसूरत चेहरे पर फिदा हो चुका था। खुद को संभाल नहीं पाया और मौका देखते ही निशा के गाल पे एक चुंबन जड़ दिया। जवाब में निशा ने मुस्कुराते हुए कहा, जीजू बहुत दिनों से आपको कुछ बोलना चाहती थी, आज मौका मिल गया, कह दूं? Part two in next video.
धन्यवाद। ऐसे ही और पोस्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।